गाइस, मैंने आपको पहले पार्ट में mehndi का घोल बनाना बताया था कि कैसे mehndi को भिगोना चाहिए, कैसे बनाना चाहिए, और थोड़ा अलग तरीके से बताई थी। तो आपने अभी तक वो पहला पार्ट नहीं देखा है तो जाके वो देख लीजिए, फिर इसके बाद ये दूसरा पार्ट देखिए। तो इस दूसरे पार्ट में मैंने mehndi लगाने का तरीका बताया है और आप कैसे लगाना चाहिए। तो चलिए ना वीडियो यहाँ पे ना स्टार्ट कर लेते हैं दूसरा पार्ट अपना mehndi का। फिर इसे आप उतार लीजिए और फिर उतारने के बाद इसे ठंडा कर लीजिए, गर्म यूज नहीं करना है। जब ठंडा हो जाएगा तो अब इस पानी को हमें कैसे यूज करना है। अब इसी पानी को हम इस mehndi में, ये जो मैंने mehndi अभी ना बना के लेकर एक साइड रख दी थी, अब इसी mehndi में अब हम इसमें ना इसको छान लेंगे, पूरा छान लेंगे और छान कर अच्छे से इसमें हम डालते जाएंगे। गाइस, mehndi का यूज हमें एकदम जब हम करते हैं बालों में तो इतना अच्छा कलर नहीं आता, क्योंकि वो नेचुरल हेयर कलर है, कोई केमिकल भरी डाई नहीं है। तो आपको mehndi का कम से कम है ना महीने में दो बार तो यूज करना ही करना है। जब आप उसे कम से कम चार से पाँच बार जब यूज कर लेंगे, लगा लेंगे अपने बालों में, तो आपके बालों में फिर कलर दिखना भी शुरू हो जाएगा और आपके बाल बहुत जल्दी ना सिल्की, शाइनी, मुलायम, घने, लंबे होना शुरू हो जाएंगे। कई लोगों को डाउट होता है कि एक ही बार में हमें मिल जाना चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। एक ही बार में देखिए नहीं मिलता, कोई ये केमिकल नहीं है कि आपने दस पंद्रह मिनट लगाए और आपके बालों में कलर आ गया, नहीं। यहाँ पे ये बिल्कुल नेचुरल प्योर हंड्रेड परसेंट है ना रेमेडी है जो आपके बालों को कलर देगी, नेचुरल तरीके से देगी। थोड़ा आपको ना मेहनत करनी पड़ेगी भाई, हमें तो कोई मेहनत बिना किए तो कुछ काम है ना हमारा होता नहीं है, मेहनत तो करनी पड़ती है, हर काम में मेहनत लगती है गाइस। जब हम अपनी स्किन केयर करते हैं तो उसमें भी हमें समय देना पड़ता है, और जब हेयर केयर करते हैं तो उसमें भी हमें समय देना पड़ता है, तो मेहनत हुई ना। तो इसलिए आपको ध्यान देना है कि आपको केयर करनी ही अच्छी तरह से, मतलब इसे कंटिन्यू आपको लगाना है अपने हेयर पर। कंटिन्यू का मतलब ये नहीं कि रोज़ लगाएं, नहीं, मतलब महीने में इसे आप कम से कम दो से तीन बार ज़रूर लगाएं। इस तरह कंटिन्यू हर महीने में ऐसा करते रहिए, आपके बालों में नेचुरल तरीके से कलर भी आ जाएगा, बाल ही आपके है ना घने लंबे होना शुरू हो जाएंगे। अच्छा है ना पैक है ये, बहुत ही अच्छे ना है ना जो हेयर हो जाते हैं इससे। और हेना हेयर मास्क आपको रेगुलर ही करते रहना है, आपके बाल रंगने के साथ साथ बाल लंबे भी हो जाएंगे, बालों का झड़ना ही बंद हो जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर एक और ख़ास इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें ऐड करनी है, वो मैं आपको बताऊंगी, इसलिए कह रही वीडियो बिल्कुल इसके मत, सिर्फ मात्र तीन चीज़ें ही आपको इस mehndi हेयर पैक में ऐड करना है, ज़्यादा कुछ भी नहीं है, सिर्फ सिंपल तरीका है। वैसे तो मैंने mehndi के बहुत वीडियो बने आए हैं और बहुत आपने पसंद किए हैं। मैंने इसलिए अलग अलग तरीके से mehndi बनाई है क्योंकि हर प्रकार से ना लगाने से ना क्या होता है, जब हम लगाते हैं तो थोड़ा अलग अलग इफेक्ट होता है। अब किसी को किस तरह लगाना है, किसी को किस तरह लगाना है, तो आप जिससे ना निर्भर हैं आप उस हिसाब से लगा सकते हैं। मैं तो भाई हर तरीके से ट्राई करती रहती हूँ, क्योंकि मैं तो है ना mehndi लगाने की बड़ी शौकीन हूँ, मुझे बहुत पसंद है अपने बालों में mehndi लगाना। मेरे घर में सारे लोग mehndi लगाते हैं, मेरा हस्बैंड mehndi लगाता है, मैं ना पट्टी mehndi लगाती है। और हाँ, मैं एक बात यहाँ और क्लियर कर दूँ, कुछ मुझसे कह भी रहे थे कि आप है ना वाइट हेयर पे लगा के दिखाइए। भाई वाइट हेयर मैं कहाँ से लाऊँ, बिल्कुल पूरे वाइट हेयर मैं कहाँ से लाऊँ? तो अब मुझे उसके लिए तो ना किसी ना किसी को अपने रिलेशन में ढूंढना पड़ेगा ना। जब मुझे कोई वाइट हेयर वाला मिल जाएगा जिसके पूरे बाल सफ़ेद होंगे, तो उस पर भी मैं वीडियो बहुत जल्द आपके ना लाने वाली हूँ, बनाऊँगी और फिर वाइट हेयर पे भी ना आपको लगा कर दिखाऊँगी। और वाइट हेयर पे ही ना ना ब्राउन और डार्क बरगंडी कलर भी मैं आपको लाइव प्रूफ करके दिखाऊँगी, तो आप भी कहेंगे कि हाँ वाकई mehndi से बाल कलर हो जाते हैं।
तो उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। लेकिन हाँ, बहुत जल्द है ना वीडियो आने वाला है आपके लिए। तो देखिए यहाँ पर है ना ये सारी चीज़ें आपको मिलाना है। अब इसमें मैं एक और चीज़ ऐड करूँगी, क्या करना है चलिए वो भी बताती हूँ मैं। अब हमें इसमें ऐड करना है एक अंडा। जी हाँ दोस्तों, अंडे का यूज आपको करना है। इन तीनों चीज़ों में से ना आपको कोई भी चीज़ स्किप नहीं करना है। आपको मैंने जो जो इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे बताए हैं वो सारे आपको इसमें ऐड करना ही करना है, बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। और है ना, जैसे कि ना कई लोग कहते हैं कि अंडा लगाना मुझे पसंद नहीं है, उसकी स्मेल आती है, तो कोई बात नहीं, इस तरह से mehndi में आप अंडा लगाइए, बिल्कुल भी बदबू नहीं आती। थोड़ी बहुत आती है तो वो भी चली जाती है बालों में से। mehndi में जब हम अंडा यूज करते हैं ना तो ना जो ना mehndi में ना उसका ना ना थोड़ा बदबू उसकी मतलब स्मेल जो होती है कम हो जाती है। इस बात को हमेशा आप ध्यान देना। अगर आप अलग से ना अंडे को लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा स्मेल आएगी, बहुत ज़्यादा। जब mehndi में डाल के लगाएंगे तो बिल्कुल भी स्मेल नहीं आती। तो अंडे का आपको यूज यहाँ करना ही करना। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं, यानी कि कमर तक है ना नीचे हैं आपके बाल, तो आप दो अंडे का यूज जरूर करें mehndi में, क्योंकि उस हिसाब से mehndi बनाएंगे तो आपके दो अंडे बालों में लग जाएंगे। तो आपको यहाँ पे अंडा, मेथी और जो मैंने पानी बना के तैयार किया गुड़हल के फूल डालकर, तो ये तीनों चीज़ें आपको लेनी ही लेना है mehndi में, बिल्कुल इसके मत कीजिएगा, मैं आपको बता चुकी हूँ यहाँ पे। फिर कमेंट करके मत पूछिएगा मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ, मेरे बाल ऐसे नहीं हुए, क्योंकि इसलिए मैं कह रही हूँ आपको ये तीनों चीज़ें ही लेना ही लेना है, एक भी स्किप मत करना। तो इस तरह से आपको यहाँ पे एक अंडा लेना है, सफ़ेद भाग भी और वाइट भाग भी, दोनों ही मिलाना है। ये नहीं कि आपको एक चीज़ मिलाना उसमें से एक नहीं मिलाना, नहीं। अब अच्छे से इन तीनों को ना अच्छे से ना मिलाकर इसमें mehndi को अच्छे से फेंटिए। mehndi को जितना अच्छे से आप फेंटेंगे, एक अच्छे से इसका जो ना बनके पेस्ट तैयार होगा, तब हमारा mehndi हेयर पैक बनके तैयार होगा। तो अब इस तरह से इसे बनाकर तो गाइस आप आपको इसे रख देना है ढककर। आप प्लेट से ढक कर रख दीजिए, पॉलीथीन है तो उससे कवर करके रख दीजिए। मतलब इसमें बिल्कुल भी हवा नहीं जाना चाहिए, अच्छे से कवर हो जाना चाहिए। अच्छे से कवर हो जाने के बाद आप इसे आप रख दीजिए ओवरनाइट के लिए ढककर। अगर आप रात भर के लिए नहीं रखना चाहते हैं तो सिर्फ आप इसे एक घंटे के लिए रख सकते हैं। एक घंटे के लिए आप रख दीजिए। एक घंटे के बाद जब आप देखेंगे तो कुछ इस तरह से ये हो जाएगी, कलर भी इसका थोड़ा डार्क हो जाएगा। तो देखिए गाइस यहाँ पे ना ये ना मैंने तो ना भाई इसे तीन से चार घंटे के लिए भिगो कर रखा। तीन से चार घंटे के बाद भिगोने के बाद देखिए ये इस तरह से हो गई है, डार्क कलर भी हो गया इसका। अब इसको ना मैं बालों में अप्लाई करके आपको यहाँ दिखाती हूँ। देखिए चलिए इसे बालों में लगाते हैं, फिर इसका ना रिजल्ट भी मैं आपको दिखाऊंगी।